तो चुलिए अब आपको सिद्र लिचलते हैं चुहां प्रधान मंत्री नरेंद्र मूदी खिलाडियों से बातशीत कर रहे हैं न सिर्फ सफल आयोजन किया है बलकि चेश में अपनी समर्थ परंपरा को जारी रखते हुए स्रेश्ट प्रदसन भी किया है मैं चेश अलिम्पियार में हिस्सा लेने वाले सभी ठिलाडियों को और सभी मेडल विजेताओं को भी आज इस अवसर पर बहुत बहुत बधाई देता साथ्यों कॉमन वेल्ड गेम शुरू होने से पहले मैंने आप सभी से कहा था एक प्रकार जब आदा किया था कि जब आप लोटेंगे तो हम सब मिलकर के विजयोत्सों मनाएंगे मेरा एक confidence था कि आप विजयोत्सों होकर के आने वाले हैं और मेरा एक management भी था कि मैं जुरू कितने ही व्यस्तता होगी आप लोगों के विज समय निकालूंगा और विजयोत्सों मनाऊंगा आज ये विजयोत्सों का ही अवसर है अभी जब आप से में बात कर रहा था तो मैं आप में विश्वास वो होसला देख रहा था और वही आपकी पहचान है वही आपकी पहचान से जुड़ चुका है जितने मेडल जीता वो भी और जो आगे मेडल जीतने वाले हैं वे भी आज प्रसौंशा के पात्र है अध्यों वैसे में आपको एक बात और बताना चाहिए आप सभी तो वहां मुकाबला कर रहे थे लेकिर हिंदुस्तान में क्योंकि टाइम डिफ्रेंस रहता है यहां करोडो भारतिय रत्य जगा कर रहे थे देर रात तक आपके हर एक्षन हर मुव पर देश्वाचियों की नजर थी बहुत से लोग अलाम लगा कर सोते थे कि आपके प्रदस्टन का अपडेट लेंगे कितने ही लोग बार बार जाकर चेक करते थे कि स्कोर क्या हुआ है कितने गोल कितने पॉइंट हुए खेलों के प्रती इस दिल्चस्पी को बढ़ाने में यह आकरस्ण बढ़ाने में आप सब की बहुत बड़ी भूमिका है और इसके लिए आप सभी बधाई के पात्र है साथियों इस बार का जो हमारा प्रदर्शन रहा है उसका इमानदर आकरन सिर्फ मेडल की संख्याज से संभव नहीं है हमारे कितने खिलाडी इस बार नेक टू नेक कंपिट करते निजर आए यह भी अपने आप में किसी मेडल से कम नहीं है ठीक है कि 0.1 सेकंड, 0.1 सेंटिमेटर का फासला रह रहा होगा लेकिन उसे भी हम कवर कर लेंगे यह मेरा आपके प्रतिक पूरा विश्वास है मैं इसलिए भी उत्साहिद हूँ कि जो खेल हमारी ताकत रहे हैं उनको तो हम मजबूत कर ही रहे हैं हम नए खेलों में भी अपनी चाप ठोड़ रहे हैं हो कि मैं जिस प्रकार हम अपनी लेगेसी को फिर हासिल कर रहे हैं उसके लिए मैं दोनों टीमों के प्रयास उनकी महनद उनके मिजाद उसकी बहुत बहुत सराना करता हूँ भूरी भूरी प्रसंसा करता हूँ पिछली बार की तुलनाबे इस बार हमने चार नए खेलों में जीत का नए रास्ता बनाया है लॉन पाउल्ट से लेकर एटलेटिक्स तक अभूपुर्व प्रदर्शन रहा है इस प्रदर्शन से देश में नए खेलों के प्रति युवाओं का रुजान बहुत बढ़ने वाला है नए खेलों में हम इसी तरफ अपना प्रदर्शन और सुधारते चलना है मैं देख रहा हूँ पुराने सारे चेहरे मेरे सामने हैं शरत हो, केदामी हो, सिंदू हो, शौरब हो, मिराबाई हो, बजरंग हो, बिनेज, साक्षी आप सभी सीनियर अटलेट्स ने उमीद के मुताबिक लीड किया है हर एक का होसला बुलंद किया है और वहीं हमारे युवाओ अटलेट्स ने तो कमाल ही कर दिया है गेम्स की सुरुवाद से पहले मेरी जीन युवाओ साथियों से बात हुई थी उन्होंने अपना बादा पूरा निभाया है जिन्होंने डेब्यू किया है उनमें से 31 सांथियों ने मेडल जीते हैं यह दिखाता है कि आज हमारी युवाओं का confidence कितना बढ़ रहा है जब अनुभवी शरद डोमिनेट करते हैं और अभिनाद, प्रेंका और संदीप पहली बार दुनिया के stress athlete को तक्कर देते हैं तो नए भारत की spirit दिखती है spirit यह कि हम हर race में, हर competition में अड़े हैं, तैयार खड़े हैं एटलिस के podium पर, एक साथ, दो दो स्थान पर, तिरंगा के हो सलामी देते भारतिये खिलाडियों को हमने कितनी बार देखा है, और साथियों, अपनी बेटियों के प्रदर संते तो पूरा देश गदगद है अभी जब मैं पूजा से वाद कर रहा था, मैंने उलेग भी किया, पूजा का वो भावुक वीडियो देख, सोचल मिडिया के मातम से कहा भी था, कि आपको माफ्री मागने की जरूरत नहीं है, आप देश के लिए बिजेता है, बस अपनी इमानदारी और परिश्णम में कभी कमी नहीं चोड़नी है, अलेंपिस के बाद, बिनेज से भी मैंने यही कहा था, और मुझे खुशी है, कुनों ने निराशा को पीछे छोड़ते हुए स्रेश्ट प्रदसन किया, बॉक्सिंग हो, जुड़ो हो, कुस्ती हो, जिस प्रकार बेटियों ने डॉमिनेट किया, तो अजबूत है, नीच्टियों ने तो प्रतीद बंदियों को मैदान छोड़ने पर ही मजबूर कर दिया, हार्मन पृत के नेतरुत में पहली बार नहीं, क्रिकेट में बहतरिन प्रदर्शन किया है, सभी खिलाडियों का प्रदर्शन बहतरिन रहा है, लेकिन रेडुका की सिविंग का तोड़ किसी के पाथ अभी भी नहीं है, दिग्यचों के बीच टॉप विकेट टेकर हो रहना कोई कम उपलब्दी नहीं है, इनके चहरे पर भले ही शिबला की शांती रहती हो, पहारों की मासूम मुस्कान रहती हो, लेकिन उनका एग्रेशन बड़े बड़े बैटर्स के होसले पस्त कर देता है, ये प्रदर्शन निच्चित रुप से दूर सुदूर के ख्षेत्रों में भी बेटियों को प्रेडित करेगा, प्रोच्छाहित करेगा, साथियों, आप सभी देश को सिर्फ एक मेडल नहीं, सिर्फ सेलिपरेट करने का गर्व करने का अवसरी देते ऐसा नहीं है, बलकि एक भारत सेष्ट भारत की भावना को आप और ससक्त करते हैं, आप खेलबे ही नहीं, बाकि सेक्टर में भी देश के युवाओं को बहतर करने के लिए प्रेरित करते हैं, आप सभी देश को एक संकल्प, एक लक्ष के साथ जोड़ते हैं, जो हमारी आजादी के लड़ाई की भी बहुत बड़ी ताकत थी, मात्मा गांधी, नेताजी सुपाचन दे बोश, मंगर पांडे, तात्या टोपे, लोकमाने तीलक, साधार भगत्सी, चंदर्चेक राजात, अस्पागुल्लाखा, रामप्रथाद बिस्मल, अंगिनित सेनारी, अंगिनित क्रांतिवीर, जीन की धारा, अलक्थी, लेकिन ल जलकारी बाई, दुर्गाबावी, रानी चेनम्मा, रानी गाइडिनल्यो, और वेलू नचियार जैसी अंगिनित विरंगनाओरे, हर रूडी को तोड़ते हुले, आजादी की लड़ाए लड़ी, बिर्सा मुन्डा हो, अलूरी सिताराम राजू हो, गोविन गुरू हो, ज पर सरफ अपने होंसले, अपने जजबे से इतनी ताकत्वर सेना से टक कर ली थी, डॉक्टर राजेंदे प्रशाद, पंडित नहरू, सरदार पटेल, बाबासाब अमेड़कर, आचारे मिनोबा भावे, नानाजी देश्पोग, लालबादुर शास्त्री, शामा प्रसाद म घरकी, जैसे अनेग विभूतियों ने आजाद भारत के सपनों को पुरा करने के लिए जीवन खपा दिया, आजादी के लड़ाई से लेकर, आजाद भारत के नवनिर्मार में, जिस तरह से पूरे भारत ने एक जूठ होकर प्रयास किया, उसी भावना से आप भी मैदान मे उतरते हैं, आप सभी का राज, जीला, गाउं, भाशा, बले कोई भी हो, लेकिन आप भारत के मान, अभी मान के लिए, देश की प्रतिष्ठा के लिए, अपना सर्वस्रेश प्दर्शन करते हैं, आपकी भी प्रिणा शक्ती तरंगा है, और तरंगे की ताकत क्या होती है, मैं पहले उक्रेन में देखा है, तिरंगा युद्जक्षेत्र से बहार निकलने में, भारतियों का ही नहीं, बल्कि दूसरे देशों को लोगों को लिए भी सुरक्षा कवज बन गया था, साथियों बीटे समय में हमने दूसरे टूर्णामेंट में भी बहत्रीन प्रदर्शन किया है, इसी प्रकार, वर्ल्ड क्रेड़ेट रैसलिंग चेंपिंपिंजिप और पैड़ा गर्मिंट्रियों टूर्णामेंट इसमें भी कई नय रेकॉर्ड बनाए गए है, ये भार्तिय खेल के लिए निस्चित्रूप से उत्सां और उमंग का समय है, यहाँ अनेक कोज भी है कोचिंग स्टाप के मेंबर्स भी है और देश के खेल प्रसाशन से जुड़े साथी भी है इन सफलताओं में आपकी भूमी का भी बहतरीन रही है आपकी भूमी का बहुत महतोपूर होती है लेकिन यह भी तो मेरे इसाब से शुरुवात है हम संतोष मान करके चुप बैठने माले नहीं है भारत के खेलो का स्वार्णिम काल दस्तक दे रहा है दोस्तों मुझे खुशी है खेलो इंडिया के मन से निकले अनेक खिलाडियों ने इस बार बहतरीन प्रदर्शन किया है टॉप्स का भी पॉजिटिव प्रभाव देखने को मिल रहा है नए टैलेंट की खोज और उनको पोडियम तक पहुंचाने के हमारे प्रयासों को हमें और तेज कर रहा है हमारे उपर कोई भी टैलेंट छुटना नहीं चाहिए क्योंकि वो देश की संपदा है देश की अमानत है मैं सभी एथलेट से आगरपुर्व कहुँगा कि आपके सामने अब एशियन गेम्स हैं ओलिम्पिक्स हैं आप जम कर तैयारी कीजिए आज आदी के पचता